मुझे लगता है कि आप सभी लोगों ने रोहित सरदाना का नाम जरूर सुना होगा और आपको मालूम होगा कि रोहित सरदाना हमारे देश के एक वरिष्ठ पत्रकार भी रहे हैं और टीवी एंकर भी रहे हैं। लेकिन देखिए, मेरा ऐसा मानना है कि जब तक कोई व्यक्ति जिंदा रहता है तब तक आप उसके आलोचक हो सकते हैं, उसकी आलोचना कर सकते हैं। लेकिन देखिए, मरने के बाद मुझे लगता है कि उसकी आलोचना करना छोड़ देनी चाहिए, अगर आपको आप उसके आलोचक हैं तब। और प्रशंसक भी हो सकते हैं, कई लोग इन्हें पसंद भी करते होंगे, नापसंद भी करते होंगे। तो आज हम लोग क्या करेंगे कि रोहित सरदाना के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेंगे, क्योंकि हम लोग देश के वरिष्ठ पत्रकारों के बारे में बात कर रहे हैं, तो उसमें अगर हम लोग रोहित सरदाना के बारे में बात ना करें तो मुझे लगता है कि पूरे पत्रकारिता की बात नहीं हो सकती है। आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे, ये रोहित सरदाना थे। और इसके बाद आप देखिए अंतिम समय इनका किस तरह से गुजरा आप सभी लोग जानते हैं। और जन्म, इनके नाम की बात करें तो रोहित सरदाना इनका पूरा नाम था और जन्म हुआ था 22 सितंबर 1981 में इनका जन्म हुआ था। कहाँ? कुरुक्षेत्र, हरियाणा में इनका जन्म हुआ था। इनकी पत्नी की बात करें तो प्रेमिला दीक्षित इनकी पत्नी का नाम था। इनकी दो बेटियां हैं। ठीक है, अगर हम लोग रोहित सरदाना की शिक्षा की बात करें तो शुरुआती शिक्षा गीता निकेतन आवासीय विद्यालय कुरुक्षेत्र से पूरी करते हैं। उसके बाद आगे की अगर हम लोग शिक्षा की बात करें तो एक गुरु जम्बेश्वर विज्ञान और प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय हिसार से शिक्षा लेते हैं। और शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो मनोविज्ञान में इन्होंने स्नातक किया हुआ था और जनसंचार में परास्नातक इन्होंने किया हुआ था। व्यवसाय और काम की अगर हम लोग बात करें और इन्हीं के इसी काम की वजह से इन्हें एक तरह से प्रसिद्धि मिली थी, पत्रकारिता करते थे, यानी कि ये पत्रकार थे। अगर हम लोग रोहित सरदाना के कैरियर को अगर देखें तो रोहित सरदाना ने अपने अपने कैरियर की शुरुआत रेडियो स्टेशन में नौकरी करके की थी। शुरुआत सफर की बात कर रहे हैं। इसके बाद आप देखेंगे कि रोहित सरदाना की सिटी केबल में काम करने लगे और रोहित सरदाना ने करीब डेढ़ साल तक सिटी केबल में काम किया, लेकिन वह कुछ बड़ा करना चाहते थे और ऐसे में वह हरियाणा छोड़कर दिल्ली आ जाते हैं। और दिल्ली में रोहित सरदाना को सबसे पहले ई टीवी नेटवर्क के साथ इंटर्न के रूप में काम करने का मौका मिलता है। फिर उसके बाद वो वह क्या करते हैं कि ई टीवी नेटवर्क में ही बतौर पत्रकार का काम करने लगते हैं, एक सामान्य पत्रकार के रूप में काम करना शुरू करते हैं। और इस दौरान आप देखेंगे कि रोहित सरदाना का ट्रांसफर हैदराबाद में कर दिया जाता है। और हैदराबाद आप देखते हैं काफी प्रसिद्ध है। किसके लिए प्रसिद्ध है, किसके नाम से प्रसिद्ध है, आप लोग बता सकते हैं नीचे।
हैदराबाद में रोहित सरदाना ने इतना अच्छा काम किया कि उन्हें टीवी पर एंकरिंग करने का मौका मिल जाता है और यहीं से रोहित सरदाना का करियर टीवी एंकर के रूप में शुरू हो जाता है। अगर हम लोग टीवी एंकर के सफर के रूप में अगर रोहित सरदाना को देखें तो साल 2004 में सहारा के साथ जुड़ जाते हैं और सहारा में दो साल काम करने के बाद रोहित रोहित सरदाना जी न्यूज में कार्यकारी संपादक के रूप में शामिल हो जाते हैं। तो पहले आप आपको बता दूं कि एंकर के रूप में सहारा में काम करते हैं, उसके बाद जी न्यूज में काम करने लगते हैं और जी न्यूज में काम करने के दौरान रोहित सरदाना को पूरे देश में पहचान मिलती है और क्रिकेट का खास नॉलेज नॉलेज नहीं होने के बावजूद रोहित सरदाना ने क्रिकेट आधारित कई शो किए हुए हैं, क्रिकेट पर आधारित। और आप सभी जानते हैं कि हमारे देश में क्रिकेट कितना लोग देखते हैं, पसंद भी करते हैं। मुझे लगता है कि इतना शायद किसी और खेल को पसंद नहीं करते हैं। जी न्यूज पर रोहित सरदाना का डिबेट शो शो डिबेट शो था ताल ठोक के काफी लोकप्रिय भी हुआ था और इस शो में रोहित सरदाना देश के मुद्दों पर डिबेट करते थे। और साल 2017 में रोहित सरदाना जी न्यूज को छोड़ देते हैं और आज तक में शामिल हो जाते हैं। आज तक टीवी चैनल भी आप लोग देखते होंगे। और रोहित आज तक पर रोहित सरदाना का डिबेट शो दंगल दंगल भी काफी प्रसिद्ध रहा है। और रोहित सरदाना आपको बता दूं कि 2011 2021 तक काम करते रहे, माफ करिए 2021 तक आज तक में एक काम करते रहे, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि 2021 में इनकी डेथ हो गई। अगर रोहित सरदाना को मिले कुछ पुरस्कारों को अगर आप देखें तो रोहित सरदाना को पत्रकारिता जगत में उनके योगदान के लिए बेस्ट न्यूज एंकर अवार्ड से नवाजा जा चुका है। रोहित सरदाना को माधव ज्योति सम्मान से भी नवाजा जा चुका था और रोहित सरदाना को सैन सुई बेस्ट न्यूज प्रोग्राम अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका था। और आप सभी जानते हैं कि जब कोई व्यक्ति पत्रकार हो और चर्चित व्यक्ति हो तो उससे विवाद भी जुड़ जाते हैं। तो संजय लीला भंसाली की फिल्म पद्मावती को लेकर हुए विवाद के दौरान रोहित सर, सरदाना की एक टिप्पणी को लेकर भारी विवाद हुआ था। और आप सभी जानते हैं कि जो संजय लीला भंसाली की फिल्म थी पद्मावती, ये देश में भी काफी विवाद में रही है। दरअसल रोहित सरदाना इस दौरान कहा था कि अभिव्यक्ति की आज़ादी फिल्मों के नाम सेक्सी दुर्गा सेक्सी राधा करने में ही ही है क्या? क्या आपने कभी सेक्सी फातिमा, सेक्सी आयशा या सेक्सी मैरी जैसी नाम सुने हैं फिल्मों के? रोहित सरदाना की इस टिप्पणी को लेकर देश भर में मुस्लिम समुदाय के लोगों ने उनका काफी विरोध भी किया था। और इनके अंतिम समय की अगर बात करें तो आप सभी को मालूम होगा कि अपने काम के लिए मशहूर रहे रोहित सरदाना का निधन 30 अप्रैल 2021 को कोरोना के कारण हो गया था। रोहित रोहित लंबे समय तक जी न्यूज में एंकर भी थे। उनकी एंकरिंग से ही उन्हें नई पहचान मिली थी। और ऐसा माना जाता था कि रोहित सरदाना को हार्ट अटैक आया हुआ था, उसके बाद उन्हें हॉस्पिटल लाया गया, वहाँ उन्हें उनकी डेथ हो जाती है। तो यही कहानी रही है रोहित सरदाना की।
आप लोग बताइए अगर आपको कोई और टीवी एक तरह से आप देखिए पत्रकार के बारे में बात करनी है तो करते रहेंगे हम लोग। वैसे ये सीरीज चल रही है देश भर के पत्रकारों पर, हम लोग ये आपकी जो भी एपिसोड कह लीजिए, सीरीज कह लीजिए, आती रहेगी। अगर आप लोगों के मन में कोई किसी का नाम है तो आप लोग बता सकते हैं।